Hello friends, welcome to my channel और आप देख रहे हैं easy cooking with neeti. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Summer special Dahi Ki Sabzi. ये दही की सब्जी पाँच मिनट में बनकर रेडी हो जाती है और पनीर के सब्जी से भी ज़्यादा स्वादिष्ट होती है, तो आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। मैंने कढ़ाई रख दिया है, ऑयल भी गर्म हो चुका है। मैंने यहाँ टू टेबलस्पून ऑयल लिया है। तो सबसे पहले हमें डालना है राई और जीरा, अच्छे से तड़कने देना है। राई जीरा मैंने वन टीस्पून लिया है। इसके बाद हम डालेंगे ये प्याज। प्याज जो कि मैंने एकदम स्लाइस काटे हैं इसके, और जैसे हम सैलड में यूज़ करते हैं उस तरीके से हमें कट करना है। दो प्याज थे मीडियम साइज के, तो प्याज थोड़ा ज़्यादा ही डालना है हमें इस सब्जी में। ये प्याज अभी अच्छे से भूनने हैं हमें ब्राउन होते तक, एकदम भी गोल्डन ब्राउन नहीं करने, बट ये अच्छे से कुक हो जाने चाहिए। तो कंटिन्यूसली स्पून चलाते हुए हमें ये भूनना है। इसी के साथ मैं ऐड कर दूंगी ये कटा हुआ लहसुन, जो कि मैंने सात से आठ कलियां लिया था। लहसुन ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डालिएगा। उसके साथ ये ग्रीन मिर्च, तीन ग्रीन मिर्च है, इन्हें मैंने स्लिट्स में कट कर लिया है, लंबा लंबा कट कर लिया है। अब यह अच्छे से भूनना है थोड़ा कलर चेंज होते तक। तो ये मीडियम फ्लेम पे हमें करना है और कंटिन्यूसली चम्मच चलाते रहना है कि ये थोड़ा भी जले ना। बस प्याज भून चुके हैं, हमें ज़्यादा नहीं भूनने हैं, एकदम गोल्डन ब्राउन होते तक नहीं भूनने हैं, बस हल्के से ये सॉफ्ट हो जाने चाहिए। अब मैं डाल रही हूँ इसमें टू पिंच ये हींग, मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैं ऐड करेंगे ये ग्रेट किया हुआ जिंजर जो एक इंच था, और साथ ही में मैं ऐड कर रही हूँ दरदरा कूटा हुआ धनिया। धनिया आपको पाउडर फॉर्म में नहीं यूज़ करना है, इसका दरदरा कूट लेना है। अगर आप मिक्सी में भी इसे पीसते हैं तो दरदरा ही रखिएगा, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जब तो आप दरदरा कूटा हुआ ही धनिया यूज करिएगा। इसमें अब ऐड करना है थोड़ी सी हल्दी, टू थ्री पिंच, और साथ ही में सॉल्ट जो कि मैंने वन टीस्पून लिया है। आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप सॉल्ट डालिएगा, या आपका क्वांटिटी कितना है सब्जी बनाने का उस हिसाब से। और साथ ही में मुझे डालना है अब थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। बस देखिए कितना अच्छा कलर आया है इस सब्जी में। और बस ये बनके ऑलमोस्ट रेडी है। अब हमें डालना है थोड़ा सा गरम मसाला, बस पिंच ऑफ या टू पिंच। बस ये तड़का रेडी है सब्जी इसमें दही ऐड करने के लिए। चीनी डाल देंगे हाफ टी स्पून। चीनी अगर आपको नहीं पसंद, थोड़ा मीठा टेस्ट नहीं पसंद तो आप अवॉइड कीजिएगा चीनी डालना। मुझे मीठा टेस्ट पसंद है इस दही की सब्जी में, इसलिए मैंने ऐड किया है।
बस इसे ठंडा होने देना है। फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ मैं। ये कम्प्लीटली जब ठंडा हो जाएगा तभी हम इसमें कर्ड ऐड करेंगे। अगर गर्म इसमें हम कर्ड ऐड करेंगे तो कर्ड सारा फट जाएगा और सब्जी में मज़ा भी नहीं आएगा। तो ये तड़का हमें ठंडा हो, होने देना है और उसके बाद कर्ड हमें डालना है। तड़का ठंडा हो चुका है। अब मैं इसमें दही ऐड कर दे रही हूँ। दही को बिल्कुल भी विस्क नहीं करना है। आप देख पा रहे होगे कितना मतलब थक्केदार ये दही है। बस ऐसे के ऐसा ये दही इसमें ऐड कर देना है। अगर आपके दही में पानी है तो आप स्ट्रेन करके उसे यूज कीजिएगा, पानी वाला दही बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो करीब मैंने ये ढाई सौ ग्राम दही लिया है। बस इसे हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। इसे गर्म नहीं करना है। बस ये सब्जी बनके हमारी रेडी है सर्विंग के लिए। देखिए कितना प्यारा कलर आया, कितनी डिलीशियस लग रही है ये। और लास्ट में हम इसमें कोरिएंडर लीव्स ऐड कर देंगे। दही आपको फ्रेश लेना है, इसमें फ्रेश दही का ही अच्छा टेस्ट आता है। ये सब्जी मैं सर्विंग बाउल में निकाल ले रही हूँ। आप ये पराठों के साथ, नान के साथ या गर्मा गर्म चपाती के साथ खा पाएंगे। बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है। आप एक बार जरूर बनाइएगा। और मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इसके ऊपर मैं इसके बहुत अच्छा दिखने के लिए मैंने ये तड़का लगाया है देगी मिर्च, लाल मिर्च का। देखिए कितनी यम्मी दिख रही है ये। So for watching my video, thank you so much.